दोस्तो आपका हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है दोस्तो इंसान के लिए जितना खाना पीना आवस्यक होता है बैसे ही सोना भी आवस्यक होता है वहीं पूरी नीद ना लेने से इंसान को कई एक बीमारियां घेर लेती है दोस्तो कई एक रेसर्च में सावित किया गया है कि जो व्यक की रात में अपने पार्टनर के साथ चिपक कस होते हैं उन्हें कुछ गजब के भाइदे मिलते हैं चलो बताते हैं दोस्तो यदि आपने अभी तरब इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लाएं नमबर बन बन दोस्तो हर एक इनसान की सोने का तरीका अलग-अलग होता है क्योंकि जहां एक और कुछ लोग अपने पार्टनर से अलग या अकेली सोना पसंद करते हैं या करती हैं तो कुछ लोगों को अकेले नीदी नहीं नहीं आती यानि कि काफी कपल्स ऐसे भी होते हैं जब तक वे अपने पार्टनर से चिपक कर नहीं सोते तब तक उन्हें चेन नहीं पड़ता क्योंकि इस इस्थिती में उन्हें अकेला पन महसूस होने लगता है और ऐसी इस्थिती में यदि उन्हें उनका पार्टनर साथ सोने को नहीं मिलता तो वे तनाव और आवसाद से ग्रिसित हो जाते हैं सेकर नमबर दोस्तो एक रिसर्च में काफी बड़ी संख्या में विवाही जोडों को सामिल किया गया और सभी जोडों पर स्टेडी की गई तो रिसर्चरों ने पाया कि जो कपल अपने पार्टनर के साथ चिपक कर सोते थे वे कपल मांसिक और सारीरिक ग्रूप से काफी जादा स्विठ थे और जो कपल अपने पार्टनर से अलग सोते थे वे कई एक सारीरिक और मांसिक परेसानियों के सिकार हो चुके थे यानि कि रिसर्चर एक रिसकर्स पर पहुँचे कि जो कपल्स अपने पार्टनर से अलग सोते हैं उनकी तुलना में जो कपल्स अपने पार्टनर से चिपककर्स होते हैं उनकी आयूल ही रम्बी होती है और सारी भी कुरूप से फिट भी रहते हैं। थार नमर दोस्तों पार्टनर के साथ चिपक कर सोने का एक फैदा याई भी होता है कि दोनों एक दूसरे से भावनात्मा कुरूप से जोड़े रहते हैं। इतना ही नहीं पार्टनर के साथ चिपक कर सोने वाले जोड़े अपने पार्टनर से अलग सोने वाले जोड़े की तुलना में अधिक बार सारीरिक संबन्द भी बनाते हैं। जिससे मेनद भी परियाब तो हो जाती है और नीद भी अच्छी आती है इतना ही नहीं उन्हें सरदर्थ की सिकाई से भी चुटकारा मिल जाता है और रोग प्रतुरोधग जमता प्रजय के साथ साथ दोनों के बीच अटूट बंधन भी बना रहता है यानि कि प्यार भी बूद बना रहता है फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कारा